UP T20 season two में सभी मैच लगभग हो चुके हैं, चौदह तारीख को फाइनल होना है। मेरे साथ बात करने के लिए आज UPCA मीडिया मैनेजर और क्रिकेट डेवलपमेंट कमेटी के चेयरमैन मोहम्मद फ़हीम साहब हैं। फ़हीम साहब, शानदार आयोजन हुआ, जिस तरह से यूपी टी ट्वेंटी में ग्रामीण क्षेत्रों से बच्चे आए, उनको एक बढ़िया प्लेटफॉर्म मिला, क्या कहेंगे?
देखिए, ये UTTAR PRADESH क्रिकेट एसोसिएशन का जो ये आयोजन हो रहा है अंडर टी ट्वेंटी लीग जो है UTTAR PRADESH क्रिकेट एसोसिएशन के द्वारा जो आयोजित की जा रही है, ये पूरे UTTAR PRADESH में क्रिकेट को बढ़ावा और उसके उत्थान के लिए एक UPCA का बहुत बड़ा कदम है। ये एक ऐसा कदम है कि इस लीग के माध्यम से प्रदेश की जो प्रतिभाएं हैं विभिन्न जनपदों में, चाहे वो छोटे ज़िले हों चाहे बड़े ज़िले हों, सभी पचहत्तर ज़िलों से जो खिलाड़ी निकल करके आ रहे हैं और अलग-अलग जो छः टीमें हमारी बनाई गई हैं उन टीमों में सम्मिलित होकर के और उन टीमों में छः टीमों में ऐसे भी कुछ अंतर्राष्ट्रीय और रणजी ट्रॉफी प्लेयर और राष्ट्रीय स्तर के भी खिलाड़ी हैं जो मार्की खिलाड़ी के रूप में हैं, उनमें सम्मिलित होकर के वो अपने आप को एक बड़ा खिलाड़ी बनने की प्रेरणा लेकर के वो खेल रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है।
क्योंकि आप क्रिकेट डेवलपमेंट कमेटी के चेयरमैन भी हैं, तो क्रिकेट के विकास के लिए क्या-क्या एजेंडा रखा है, किस तरह से यूपी में क्रिकेट को बढ़ावा मिले, अ, क्या पूरी रणनीति है?
देखिए, जो UTTAR PRADESH क्रिकेट एसोसिएशन का जो मिशन है, जो ध्येय है, वो मैं आपको बता दूं, स्पष्ट करना चाहूँगा कि हमारे जो प्रेरणा स्रोत हैं UTTAR PRADESH क्रिकेट एसोसिएशन के श्री राजीव शुक्ला जी, उनका ये विज़न है कि UTTAR PRADESH में क्रिकेट को बढ़ाने के लिए और उसके उत्थान के लिए और क्रिकेट को जन-जन तक हर ज़िले में क्रिकेट की प्रतिभाओं को निखारने का, निखारने का और उनको तलाशने का जो प्रयास और अभियान हमारे यहाँ चला UTTAR PRADESH क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा चलाया जा रहा है, उसमें जो ग्रामीण अंचलों में निवास करने वाले, रहने वाले क्रिकेट के खिलाड़ी जो जिनका कोई प्लेटफॉर्म नहीं था, वो राजीव शुक्ला जी के प्रयास से हम लोग डेवलपमेंट कमेटी के माध्यम से जो क्रिकेट को UTTAR PRADESH में बढ़ाने का जो प्रयास कर रहे हैं, उस दिशा में हम लोगों का एक प्रयास है कि हम हर ज़िले में ट्रायल करा करके उन बच्चों और ट्रायल के लिए हम सेलेक्टर्स को भी भेजते हैं, UPCA सेलेक्टर्स को भी भेजती है, जोन स्तर पे हम ट्रायल कराते हैं उन बच्चों का, और UPCA के जो रणजी ट्रॉफी के पूर्व खिलाड़ी हैं उनके माध्यम से चयनकर्ता के रूप में उनको भेज करके उनकी प्रतिभाओं का को दिखवाते हैं और उनके चयन के बाद उन खिलाड़ियों को जोन से हम ऊपर लेकर के आते हैं राज्य स्तर पे। राज्य स्तर पे लाने के बाद हमारी जो सिलेक्शन प्रोसेस है, प्रक्रिया है, उसमें जो हमारे सेलेक्टर्स हैं, वो सारे सेलेक्टर्स की पैनी नज़र पड़ती है जब हमारा स्टेट लेवल का ट्रायल होता है और स्टेट लेवल के जो सिलेक्शन मैचेस होते हैं, उन सभी में उनकी प्रतिभाओं का बड़ा ध्यान से अध्ययन करते हुए उनको उनकी पारदर्शिता देख करके उन खिलाड़ियों का चयन करके हम लोग टीम बनाते हैं। और यूपी की जो टीमें बनती हैं 19 की, अंडर 16 की, अंडर 14 की, रणजी ट्रॉफी की, अंडर 23 की, इन सब खिलाड़ियों को जब मिलने खेलने का अवसर मिलता है तो उन लोगों को आगे बढ़ने का भी बहुत अवसर प्रदान होता है। अभी आपने देखा होगा कि इसका ये परिणाम था कि हमारे UTTAR PRADESH के जो सहारनपुर ज़िले के रहने वाले बहुत ही निर्धन परिवार के खिलाड़ी है, ठीक है, मोहम्मद ओमान, वो भारतीय अंडर 19 टीम का कप्तान भी बनाए गए हैं। उसी तरह से हमारे कानपुर में एक ऐसे निर्धन खिलाड़ी जो कानपुर सुपरस्टार टीम से खेल रहे हैं, मुकेश कुमार, उन, उनकी भी प्रतिभा को हमारे सेलेक्टर्स ने देखा और उनको इस लेवल पे लाए कि आज वो टी ट्वेंटी लीग में अपने प्रदर्शन से सभी को मोहित कर रहे हैं और सभी खिलाड़ी ऐसी खिलाड़ियों को ऐसी प्रेरणाएं मिल रही हैं कि ऐसे खिलाड़ियों को जब UTTAR PRADESH क्रिकेट एसोसिएशन ऊपर लाता है तो हम लोग भी ऊपर आ सकते हैं। यही एक होड़ UTTAR PRADESH में हमारे जो ग्रामीण अंचल से लेकर शहरी क्षेत्र के जो खिलाड़ी हैं उनमें ये व्याप्त है कि हमको आगे बढ़ना है तो हमको अच्छा खेलना है और खेलने का पूरा अवसर UTTAR PRADESH क्रिकेट एसोसिएशन दे रही है और उन खिलाड़ियों को सभी प्रकार की जो क्रिकेट की सुविधाएं हैं उसमें आर्थिक सहायता भी हम, हम ऐसे निर्धन खिलाड़ियों को भी देती है UTTAR PRADESH क्रिकेट क्रिकेट एसोसिएशन, जिससे खिलाड़ियों को बहुत सी सुविधाएं प्राप्त हो रही हैं।
एक आखिरी सवाल है, कल एक बड़ा मैच है, फाइनल है, तो क्या तैयारी है उसकी?
देखिए, हमारी जो UPCA की तैयारी है वो पूरी तरह से पूरी तैयारी है और हम फाइनल को एक अच्छे भव्य फाइनल समारोह के रूप में आयोजन का हम लोगों का प्रयास चल रहा है और हम लोग इसमें सफलता प्राप्त करेंगे। और दोनों जो टीमें हैं बहुत टक्कर की टीमें हैं, जैसे मेरठ की भी टीम और कानपुर सुपरस्टार की भी टीम, दोनों में काफ़ी संघर्षपूर्ण क्रिकेट देखने को मिलेगा। इससे तमाम प्रतिभाएं प्रभावित होगी और उत्साहित होंगी और संभावना हम लोग पूरी तरह से कि हम लोग बहुत ही अच्छे ढंग से इस आयोजन को करेंगे। और यूपी टी ट्वेंटी मैचेस को जो लोग देख रहे हैं पूरे देश में, वो आप ये जानिए कि हमारे भारत में सबसे बड़ी क्रिकेट की लीग है अन्य राज्यों की अपेक्षा। आने वाले समय में ये देश की सबसे सर्वश्रेष्ठ लिस्ट टी ट्वेंटी लीग मानी जाएगी, क्योंकि इसके परिणाम इस तरह निकले हैं कि जो पिछले संस्करण में जो कानपुर में हुआ था टी ट्वेंटी लीग, उनमें जिन खिलाड़ियों ने प्रदर्शन किए उसमें कम से कम 12 से 14 ऐसे खिलाड़ी जो हैं चयनित हुए जो हमारी जो आईपीएल की जो इवेंट हुआ भारत में, उसमें 10 से 12 खिलाड़ी UTTAR PRADESH के निकले जो आईपीएल की विभिन्न टीमों में भाग लिए और उन्होंने अपना बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, जिससे कि एक और प्रेरणा और अन्य खिलाड़ियों को भी मिल रही है।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। मोहम्मद फ़हीम थे जिन्होंने बताया कि जो UPCA है वो तमाम ऐसे खिलाड़ियों को आगे बढ़ा रहा है जो ग्रामीण क्षेत्रों से आते हैं, कमज़ोर, आर्थिक तौर पर कमज़ोर हैं, लेकिन उनकी प्रतिभा को देखते हुए तमाम आयोजन में उनको आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। कैमरा पर्सन अरविंद कुमार के साथ कफीलुर रहमान, Bharat Samachar, लखनऊ।